नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल पर एक नए वीडियो के साथ में। जैसा कि आप सभी को मालूम है, लास्ट के वीडियो में हमने मिशन स्टार्ट कार्यक्रम 2023-24 के बारे में बात की थी। यदि वह वीडियो आपने नहीं देखा है तो पहले उस वीडियो को देखें, ताकि आपको मालूम होगा कि मिशन स्टार्ट प्रोग्राम के तहत आपको क्या कार्य करने थे। और उसी मिशन स्टार्ट प्रोग्राम के तहत आपको आपके विद्यालय के कक्षा 9 से लेकर के कक्षा 12 के विद्यार्थियों का ऑनलाइन डिजिटल माध्यम से आपको शिक्षण कार्य करवाना है। और शिक्षण कार्य आपको किस प्रकार से करवाना है उसके लिए आपको एक टाइम टेबल तैयार करना है और उस टाइम टेबल की एंट्री आपको शाला दर्पण पोर्टल पर करना अनिवार्य है। तो किस तरह से आप उस टाइम टेबल की एंट्री शाला दर्पण पोर्टल पर करेंगे, वही आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। शाला दर्पण पोर्टल पर आपको सबसे पहले लॉगिन करना है और लॉगिन करने के बाद में आपको विद्यालय वाले टैब पर चले आना है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। जैसे ही आप विद्यालय वाले टैब पर क्लिक करेंगे तो आपको काफी सारे ऑप्शन यहाँ पर दिखाई देने वाले हैं। यहाँ पर आपको एक नया जो ऑप्शन है वो आपको दिखाई देगा और उसका नाम है weekly smart class time table class 9 to 12। अर्थात जो स्मार्ट क्लास आप आपके विद्यालय में कक्षा 9 से 12 के बच्चों के लिए स्टार्ट करेंगे उसका टाइम टेबल आपको इस ऑप्शन के माध्यम से अनिवार्यतः आपको शाला दर्पण पर एंट्री करनी है। तो इसके लिए आपको इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने नई विंडो ओपन होगी। यहां पर आपको, आपको वीक सेलेक्ट करना है। सबसे पहले किस वीक का आपको टाइम टेबल यहां पर एंटर करना है तो वो वीक आपको सेलेक्ट करना है और वीक सेलेक्ट करने के बाद में आपको सेव स्टेटस पर आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए मान लीजिए अगर हम किसी एक वीक की बात करें, प्रेजेंट में जो वीक चल रहा है आपका 25/9/2023 से 29/9/2023, तो आपको सामने इसको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे आप इसको सेलेक्ट कर लेंगे आपको यहाँ प्रोसेस दिखाई देगी और यहाँ पर आपको दूसरा ऑप्शन दिखाई देगा स्टेटस का। तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे, प्रिपेयर्ड आपने टाइम टेबल प्रिपेयर कर लिया है या नॉट प्रिपेयर्ड है। तो आपको यहाँ पर आपका जो स्टेटस है वो आपको पहले सेव करना है। टाइम टेबल आपने बना लिया है तो प्रिपेयर पर आपको क्लिक करके सेव कर देना है सेव स्टेटस पर। और अगर नॉट प्रिपेयर्ड है तो आपको नॉट प्रिपेयर पर, अ, सेलेक्ट करके आपको सेव स्टेटस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सेव स्टेटस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने नीचे की तरफ एक नया ऑप्शन आपको दिखाई देगा, सेलेक्ट डे।
तो आपको पूरे सप्ताह का टाइम टेबल यहाँ पर एंटर करना है डे वाइज। तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है डे, तो यहाँ पर आप डे सेलेक्ट करेंगे मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे और फ्राइडे। तो जिस भी डे का आपको टाइम टेबल सेलेक्ट करना है, मान लीजिए किसी एक डे की हम बात करें, वेडनेसडे की बात करें अगर हम, तो वेडनेसडे आपको सेलेक्ट करना है और इसके बाद में जो फिल समरी है इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप फिल समरी पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ ऑप्शन आपको यहाँ दिखाई देंगे। थोड़ा नीचे स्क्रॉल करने पर आपको पूरे पीरियड आपको दिखाई देंगे, पीरियड पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा और छठा, सातवां और आठवां, एक से आठ पीरियड आपको दिखाई देंगे और आपको क्लास दिखाई देगी, सेक्शन दिखाई देगा, सब्जेक्ट दिखाई देगा और आपको चैप्टर यहाँ पर दिखाई देगा। तो किस क्लास के लिए आपको कौन सा सब्जेक्ट पहले पीरियड में पढ़ाना है उसका आपको यहाँ पर टाइम टेबल सेव करना है। डे वाइज आपको यह टाइम टेबल सेट करना है। चलिए अगर पहला पीरियड हम बात करते हैं कक्षा 12 के लिए, तो कक्षा 12 में यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है, कक्षा 12 का सेक्शन आपको सेलेक्ट करना है। कक्षा 12 में क्या सब्जेक्ट आप लेना चाहते हैं वह सब्जेक्ट आपको यहाँ पर कोई सा भी एक सब्जेक्ट है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। और सेलेक्ट करने के बाद में आपको यहाँ पर चैप्टर क्लिक करना है। आपका चैप्टर यहाँ पर ओपन होगा। हमने भूगोल विषय सेलेक्ट किया और भूगोल विषय के जितने भी आपके चैप्टर हैं तो वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा और आपको सेलेक्ट कर लेना है। और सेलेक्ट करने के बाद में आपको सेव वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप सेव वाले बटन पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर मैसेज दिखाई देगा रिकॉर्ड इंसर्टेड सक्सेसफुली, और यहाँ पर आपको क्लोज कर देना है। और सेम इसी प्रोसेस को आपको दोहराना है और दोहराते हुए आपको सभी आठ कालांश के लिए आपको यहाँ पर सेव करते चले जाना है। और इसी प्रोसेस के माध्यम से आप ऊपर वेडनेसडे, उसके बाद में अगला पूरे सप्ताह का टाइम टेबल आपको इसी प्रोसेस के माध्यम से सेव करना है और यह एंट्री सेव करना बड़ा अनिवार्य है। धन्यवाद।